तोड़े वी डिस्कस में लोगों ने बायो डायोशिटी को देखा था आज हम लोगों देखेंगे में बायोडायोशिटी का मतलब तो पता चली गया था पिछले क्लास में क्या होता है लाइफ फॉर्म ओके तो देखते क्या है बायोडायोशिटी हमारे वर्ड का या इंडिया का डायोशिटी अस्पीसीज का प्लांट का कितना है इस चीज़ के बारे में देखेंगे सबसे पारे इसका फॉल फॉर्म बहुत बार पुछा जा चुका है आगे हम लोग डिसकस भी करेंगे वैसे होता है इंटरनेशनल यूनियन फोर नेचर एंड नेचरल रिसोर्सेज कंजर्वेशन ओके आगे हम लोग यह नोट्स में आपका मिल जाएगा आगे हम लोग पढ़ेंगे वे इसको आई यू सीएम को तो आई यू सीएम जो है बहुत बड़ी संस्था है 2004 में उन्होंने एक रिपूर्ट सम्मिट किया था जिसमें उन्होंने बताए कि इस प्लानेट पे अर्थ पे टोटल जो स्पीसीज है कितना है 1.5 million equal to 15 lakh ठीके इतना स्पीसीज के बारे मुनोंने बताए इतना स्पीसीज को रिकॉर्ड किया गया था अभी यह स्पीसीज लगवग जो है वो चला गया 1.8 million ओके तो सोचे कितना स्पीसीज है कहाँ पे हमारे अर्थ पे ओके देन आउट अउट अप इस देज दा नंबर अफ नॉन आउस्पीसीज इन इंडिया एज 1,42,000 ओके जिसमें आपका जो रिपोर्ट था यह IUCN का रिपोर्ट है इसमें 45,000 प्लांट था और लेस आपका अनिमाद था ओके यह IUCN का यह है रख लिए आपके देखा जाए तो टोटल अस्पीसीज का 8.1% अस्पीसीज जो है वो आपका कहां है इंडिया तोटल वर्ड में जितने अस्पीसीज है उसका 8.1 अस्पीसीज जो है वो कहां पे है इंडिया और अगर फ्लोटल वर्ड का पूरे वर्ड में जितना लेंड एरिया है उसका सिर्फ इंडिया का देखा जाए तो कितना है 2.4 अनिकि 100% का 2.4 लेंड एरिया कवर करता आपका इंडिया और इस 2.4 लेंड एरिया में तोटल अस्पीसीज का 8.1 अस्पीसीज जो है वो कहां पाए जा रहा है इंडिया में ओके इंडिया में इंडिया 45,000 अस्पीसीज और प्लांट एंड इससे ज्यादा आपका क्या है एनिमल उपर भी आम लोग देखे थें ओके इंडिया 12th नम्मर आप मेंगा बायो डावर्सिटी जान लीजे बायो डावर्सिटी, मेगा बायो इंडिया ओके और आपका एक नम्मर में आता है नौर्थ हमेर का च्योंकि वहां पर एमेजोन पर जेन है तो बाराव डावर्सिटी में हमारा इंडिया का नम्मर कितना है 12th नम्मर ने ओके इट बिलीव डाएट अब यह माना जाता है कि बहुत जादा स्पीशिज जो है अभी तक डिस्कवर नहीं हुआ है बहुत अस्पीशिज को डिस्कवर करना है आप लोग भी कर सकते हैं डिस्कवर ओके नेक्स्ट हनुव जगते हैं एक साइंटिस्ट थे रोबर्ट मे नाम था उनका वो एक देखे बहुत सारा थेरी आए हुआ है कि इतना स्पीशिज है इतना स्पीशिज है इसे हमारे धर्म सास्त में भी लिखा हुआ है कि 84 लाख योनी जो है परजेंट है तो चवराशी ला इसे हमारे अर्थ पे टोटल सेवन मिलियन अस्पीशीज हो सकते है ठीक है और इस सेवन मिलियन अस्पीशिज के बारे में इन्होंने रॉबर्ट में ने बताय था रहा रखिएगा इसनों ओके अब क्या देखते है 70% all the recorded species are animal wild plant अब देखे जो record किया गया था वो कितना 1.5 उससे ज्यादा उसमें 70% species जो होगा आपका animal होगा ओके और less जो होगा आपका प्लांट Among animal insect are dumbost और animal में सबसे ज्यादा क्या होगा? Insect होगा इक की स्पाइलों से ब्लॉंग करता है? Arthokoda, आपनों को पता है Arthokoda? यह joint dependencies, तो इसमें अगा हम दो देखे 70% animal है total और यह इसमें से जो है 70% आपका क्या हो जाएगा? Insect 70% total animal में 70% क्या है? Insect है Okay, तो सबसे ज्यादा species जो आपका क्या है? Insect क्या है? वही अभी हम लोग देखेंगे The number of identified species involved World में जो species identified क्या है उसमें से सबसे ज्यादा जो आपका इंसेक्ट होगे 70% जो ब्लेस बचता है उसमें higher plant आपका कितना है? तो 2,70,000 तो 2,70,000 plant species जाएगा पूरे world ही बात करता हूँ अभी Okay, algae, how many species आ रहे हैंगी? 40,000, fungi 72,000, bacteria 4,000, virus 1550, one cut क्या, coronavirus आपका Okay, उसके बाद, mammals 4,650, हाना? 4,650 इतना species जो है और क्या? Birds Birds अगर देखा जाए तो 9,700 Reptiles देखा जाए तो 7,750 Fishes देखा जाए तो 26 Mollusca, 70,000 Lycan, 2,000 And other vertebrates जो है वो आपका 83,100, 29 जाने जिए मollusca, आर्थोफोड फाइलम के बाद Mollusca जो है आपका 2nd Largest phylum है Okay, 2nd largest phylum First आपका 84,000 Mollusca तो यह improve जो है वो देखे क्या diversity पूरे world का diversity सूचिए 70% खुद species जो है Insect है उसके बाद जो बज गया आपका वो क्या? Sorry, यहाँ पर invertive rate हो जाएगा Other invertive rate वो आपका जो है बहुत कम तो यहाँ पर improve जो है कितलो species जो है इंडिया diversity है हमारे earth पर उसके बाद हम लोग क्या दखते है Biologists are not sure about how many prokaryotes species are might be अभी जो है इतले भी biologist है वो sure नहीं है कि how many species कितने species जो है वो prokaryotes के हैं अभी earth पर उसके बाद India diversity more than अगर diversity की बात करे तो एक लाट से ज्यादा plant का diversity मिल जाएगा और दिल लाट से ज्यादा आपका animal मिल जाएगा तो यह हमारा जो है biodiversity का कुछ data था magnitude of biodiversity हाँ तो हम लोगों ने देखा magnitude of biodiversity यह हमारा IUCN का report है और IUCN यह जान लिजे आप लोग जो जितना भी हम लोग पढ़े कि इतना species है अभी इतना आ गया है 1.8 million आ गया है 1.5 million था यह आपका जो भी data है बच्चा लोग इसको सब आप लोग सारा data भी भी आई है यह पूरा आपको जो है याद कर लेना है और इस जो topic आज का topic है उसमें NEET में आपका question confirm है कि question यहाँ से पूछेगा और NEET के अलवा आपका जो board exam है board exam में board exam में भी 1-2% objective इसको डालता ही डालता है तो हम लोगों ने क्या देखा कि इतना species आया गया है 1.8 उसमें इसलिए इंडिया को rich biodiversity भी बोलायता है क्योंकि देखो यह जो है 8.1 of total species को अकेले cover किया हुआ 200 से उपर देश है महा से सिर्फ जो है इंडिया हमका 8.1 species को cover कर रहा है तो हमारा diversity क्या है यह हम लोग अनुमाल लगा सकते है और अगर हम लोग अपने यहां के land area के बात करें तो कित्मा है 2.4 total तो यह हमारा वो क्या है हमारा इंडिया diversity के छेत्र बहुत आगे है हम लोग अभी जो है हम लोग आते हैं कितनी नमबर पे तो 12th number of megabyte रशेटी छेत्र में आते हैं 12th number है हम लोगों का megabyte रशेटी में अब जो है हम लोग 70% species है 70% insect को देखे 70% animal 30% आपका point है 70% animal में 70% क्या आपका insect है और यह data जो हम लोग लिखे हैं यह data आप लोग learn कर लिजेगा ठीक है तो इसी के साथ हम लोग आज का lecture यहीं पर समाप्त करते हैं next lecture में हम लोग push topic देखेंगे जो हमारे board exam के लिए important है यह आपका पुरा profile NEET के लिए काफी important था इसलिए हमने इसको बता दिया चलिए धन्यवाद कर दो